जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, कक्षा 10 के किसी एक प्रकरण पे 10 प्रश्न बहुविकल्पीय एवं 5 प्रश्न अति लघु उत्तरीय निर्मित कीजिए। b.Ed 2nd year में अक्सर ये सवाल आपसे पूछता है कि किसी भी क्लास के, यहाँ पे मोस्ट पॉइंट क्या है, कक्षा 10 के किसी एक प्रकरण पे, ठीक है, किसी एक प्रकरण, प्रकरण मतलब किसी एक टॉपिक पे आपको 10 ऑब्जेक्टिव्स और 5 वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो चलिए मैं इस वीडियो में क्लास टेंथ के ए साइंस के प्रकाश यानी कि लाइट टॉपिक पे हम 10 बहुविकल्पी और 5 अति लघु उत्तरीय प्रश्न को निर्मित करते हैं, तैयार करते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप यहाँ पे ऊपर हेडिंग डाल देंगे कक्षा 10 के प्रकाश प्रकरण पे 10 बहुविकल्पीय प्रश्न। उसके बाद लिखेंगे प्रश्न संख्या 1। आपने ऐसे प्रश्न दे दिया, प्रकाश का वेग किसमें अधिकतम होता है। आपने ऑप्शन दे दिया हीरे, पानी, निर्वात, हाइड्रोजन। आप चाहें तो इस प्रकार से भी ऑप्शन दे सकते हैं, option A, option B, option C और ऑप्शन डी, इस प्रकार से आप दे सकते हैं। तो ये आपका एक बहुविकल्पीय प्रश्न तैयार हो गया। प्रकाश का वेग किसमें अधिकतम होता है। उत्तर आंसर आपको क्वेश्चन जब आप पेपर में लिखेंगे तो आपको आंसर लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर लिख भी देंगे तो कोई समस्या नहीं। आप चाहें तो साइड में ऐसे उत्तर, उत्तर विकल्प सी ऐसे कर सकते हैं, ना भी लिखे तो कोई समस्या नहीं है, ठीक है। तो आपने पहला प्रश्न यहाँ पे लिख दिया, प्रकाश का वेग किसमें अधिकतम होता है, हीरे, पानी, निर्वात, हाइड्रोजन में। मैंने आपकी जानकारी के लिए यहाँ पे लिख दिया निर्वात, चूंकि सही आंसर है तो आप चाहें तो उत्तर यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। आप प्रश्नों को मत देखिए, इस प्रकार से आप कोई भी बहुविकल्पी प्रश्न बना सकते हैं 10। अब चलिए दूसरा देखते हैं। पानी में डूबी हुई लकड़ी मुड़ी हुई दिखाई देती है, निम्नलिखित कारणों में से ऐसा परिभाषित होता है। किन कारणों से पानी में डूबी हुई लकड़ी मुड़ी हुई दिखाती है? प्रकाश के परावर्तन के कारण, प्रकाश के विवर्तन, अपवर्तन या विसर्जन। तो इसका सही जवाब होगा प्रकाश का अपवर्तन के कारण। तो आप ऐसे साइड में लिख दीजिएगा उत्तर सी, बीच में बिल्कुल सामने मत लिखिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दूसरा सवाल ये हो गया। तीसरा सवाल आप ऐसे ही बना लीजिए। तीसरा सवाल ये रहा, प्रकाश का वेग क्या होता है? तो प्रकाश का वेग three into ten power eight metre per second होता है। इस प्रकार से आप विकल्प दे दीजिए, तो ए बी सी विकल्प कर दीजिए और जो चीज़ें हो तो ले लीजिए, ठीक है। चौथा प्रश्न दोस्तों, इंद्रधनुष तब बनते हैं जब सूर्य का प्रकाश क्या होता है, वायुमंडल के वर्षा के बूंदों पर गिरने से अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन पर, यही सही आंसर होगा। तो इस प्रकार से आप विकल्प लिख सकते हैं, विकल्प 1, विकल्प 2, विकल्प 3, विकल्प 4, सही आंसर होगा, साइड में से लिख दीजिएगा, ठीक है। पांचवा प्रश्न, इंद्रधनुष में कितने रंग दिखाई देते हैं? तो ऑब्वियसली बात है 7 रंग दिखाई देते हैं, ठीक है। छठा प्रश्न, सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश होता है कौन सा होता है? बैगनी होता है, ठीक है। आपने ऐसे लिख दिया। आप लाल, पीला, नीला, हरा, एक सही जवाब आप लिखेंगे वो हो गया बैगनी। इस प्रकार से आप खुद भी प्रश्न बना सकते हैं। यातायात सिग्नलों में लाल प्रकाश प्रयुक्त किया जाता है, क्यों प्रकाश प्रयुक्त किया जाता है? खून का रंग लाल होता है इसलिए? बिल्कुल नहीं। प्राणी जीव जंतु लाल रंग पहचान सकते हैं? बिल्कुल नहीं। लाल रंग सबसे कम परिक्षेपित होता है, ये लाल खतरे, तो लाल रंग सबसे कम परिक्षेपित होता है, ठीक है।
लाल बहुत ज़्यादा ऐसे फैलता नहीं है, ठीक है, तो इसलिए सी। तो आप इस प्रकार से सातवां प्रश्न हो गया। आठवां प्रश्न, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय वायुमंडल में लालिमा किस कारण छाती है? अपवर्तन, परावर्तन, परिक्षेपण या प्रकाश परिवर्तन के कारण, प्र, प्रकीर्णन के कारण। तो ये हो गया प्रकाश प्रकीर्णन के कारण सही जवाब, ठीक है। नौवां प्रश्न आपने लिख दिया, रोगियों के दांत देखने में दंत चिकित्सकों द्वारा उपयुक्त दर्पण, कौन सा दर्पण का इस्तेमाल होता है? तो आपने उत्तर अवतल, उत्तल, समतल, अवतल दिखाई देता है क्योंकि अवतल में क्या होता है, छोटी चीज़ें बड़ी आकार में दिखाई देती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने नौवां प्रश्न लिख दिया। दसवां प्रश्न, प्रकाश के सात रंगों रंग होते हैं, रंगों को अलग अलग करने का क्या तरीका है? एक प्रकाश के सात रंग को अलग अलग कैसे कर सकते हैं? एक प्रिज्म से रंगों को अलग किया जा सकता है, फिल्टर से रंगों को अलग किया जाता है, पौधों से रंगों को अलग किया जाता है, या रंगों को अलग अलग नहीं किया जा सकता। तो जब आप प्रिज्म से प्रकाश को गुजारेंगे तो रंग अलग अलग हो जाते हैं। तो इस प्रकार से आपने दस प्रश्न तैयार कर लिया, बस खत्म। क्या था? कुछ नहीं था। आप अपने मन से भी जो भी प्रश्न आपको समझ में आता है आप वैसे कर सकते हैं। जैसे कि आप प्रश्न बना लेंगे कि प्रकाश का परावर्तन कोण सदैव होता है अपवर्तन कोण के बराबर, अपवर्तन कोण से कम, अपवर्तन कोण से अधिक, या इनमें से कोई नहीं। तो अपवर्तन कोण के बराबर। इस प्रकार से आप एक और प्रश्न बना रही हैं। आप इस प्रकार बना के प्रकाश सदैव चलती है सीधी रेखा में, जिगजैग रेखा में, टेढ़ी रेखा में, या फिर आ, माध्यम पेटी पर, तो प्रकाश हमेशा सीधी रेखा। तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। कोई और भी प्रश्न आप बना सकते हैं प्रकाश के बारे में कि प्रकाश हमें प्रकाश सहायता करती है वस्तुओं को देखने में, वस्तुओं को छिपाने में, जो भी आपको सही लगे आप इस प्रकार से प्रश्न बना सकते हैं। तो आपने देखा हमने 10 बहुविकल्पीय प्रश्न बनाए विज्ञान के प्रकाश प्रकरण पे। आप कोई भी चाहे गति टॉपिक पे बना लीजिए, अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं तो आप रक्त पे बना लीजिए कि रक्त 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 लाल होता है किसके कारण, हीमोग्लोबिन कारण, आरएनए कारण, डीएनए, तो हीमो, तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं, ठीक है। अगर आप बायोलॉजी के हैं या फिर आप इंग्लिश के हैं तो आप इंग्लिश के बना लीजिए, आप जीव विज्ञान क्या कहते हैं, जियोग्राफी, भूगोल या फिर जो भी आपका हो वैसे बना लीजिए। वैसे एग्जामिनर को नहीं पता कि आपका सब्जेक्ट क्या है, आप चाहें तो विज्ञान का भी बना सकते हैं। आप विज्ञान का ईजिली ये दस सारे दस क्वेश्चन बना लीजिएगा। इन सारे दस क्वेश्चन का मैं पीडीएफ अपने टेलीग्राम पे भेज दूंगा और आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ से स्क्रीनशॉट लीजिए, वन टू थ्री फोर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पाँच छः सात आठ नौ और दस हो गया। अब देख लेते हैं जो पांच अति लघुत्तरीय प्रश्न थे उसको कैसे लिखेंगे, तो वो प्रकाश प्रकरण पे ही पांच अति लघुत्तरीय प्रश्न हम देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा पांच अति लघुत्तरीय प्रश्न आपके सामने कक्षा दस के प्रकाश प्रकरण पे, ओ कक्षा दस के प्रकाश प्रकरण पे पांच अति लघुत्तरीय प्रश्न, ठीक है दोस्तों, कक्षा दस के प्रकाश पर। इसमें पहला क्या है, प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं, उत्तर लिखने की जरूरत नहीं, सवाल आप लिखिए। प्रकाश परावर्तन के नियम लिखिए, अवतल दर्पण उत्तल दर्पण में अंतर स्पष्ट कीजिए, प्रकाश के किस रंग की विचलन सबसे कम तथा किस रंग की विचलन सबसे अधिक होती है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। और प्रकाश की एक किरण समतल दर्पण पर 40 डिग्री के आपतन कोण से आती है तो आ, उसका परावर्तन कोण कितना होगा, हालांकि 40 होगा लेकिन आपको ये लिखने की जरूरत नहीं, आपको केवल प्रश्न बनाना है। तो देखा आपने इस प्रकार से आपने पांच प्रकाश पे अति लघुत्तरीय प्रश्न देखे और साथ ही साथ आपने दस क्या 10 आपने बहुविकल्पीय प्रश्न देखे। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइए, क्योंकि इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। वीडियो के कमेंट में अपनी राय जरूर दें, और अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो क्या कर रहे हैं आप, जुड़िए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, दोस्तों को जोड़िए इसमें। जय हिंद, जय भारत, अपना खूब ख्याल रखिए, बाय बाय।